राम राम चाह आप सभी का स्वागत है आज इस नई वीडियो में बहुत ही डिफिकल्ट होता है दालमोट नमकिन को बनाना कास करके आप जब भी बनाते तो यह बहुत खड़क हो जाती है तो इसको खस्ता केज़े करना है तो सबसे जरूरी होता है कि इसको सबसे ज्यादा द तो दालमोट यह यह यानि कि साबूत मसूर्ज होता है उस मसूर को हमने रात बर यानि करेंगे आट घंटे तक भीगो के रखा भीगो के रखने से यह अच्छी तरीकी चे फूल गया है एक दम बढ़िया और नरम हो चुका है अब हम इसको दो तिन पानी से साब दो कर ले अब यह जो दालमोट है दोस्तो हम इसको दालमोट केते हैं लेकिन इसका जो नाम है वो है साबूत मसूर्ज अब यह भीग कर तयार हो चुकी आच्छे से फूल गई है और एक दम बढ़िया नरम हो गई है इसको फ्राइ करने के लिए हम इसको जो है एक दिम बढ़िया ते आपर देखिए बड़ी वाली कड़ाई के अंदर और यह लखडी की बटी हम यूज कर रहे है और जो तेल लिया है वो है दोस्तों सोया बिनका ओल है तेल बड़ी वाली कड़े में मैंने लेलिया है और दालमोट को तलने के लिए तेल की मातरा हमें कम रखनी है और तेल की जो आज से वह में बहुत ही ज़्यादा तेज रखने दे कि तील से धुआ उट रहा है एकदम गर्म होना चाहिए अब हम यहापर जो है दाल मट को मसूर को जो है फ्राई करेंगे तो इस तरीके चे यह फ्राई होती है इसको बहुत ही सावधानी चे करना होता है और इसके अंदर पाने की मात्रा ज़्यादा होती है इसलिए तेल की आज कम न हो इसलिए इसको ज़्यादा आज परे में फ्राई करना होता है और धिरी धिरी यह पकेगी तो आटामेडिक तेल के उपर तेरने लगेगी इसको फ्राई होने में 3-4-4 मिनिट का समय लगता है तो आब आप देख सकते हैं जब यह तेल के उपर तेरने लग जाए तो इसको जो है जारे से हमें इसको थोड़ा आगे पिछे करते रहने का कम चे कम एक मिनिट तक ऐसा करने से जितनी भी मसूर ह तो वह असा नीचे पूरी पक जाती है और एक की दो भाग हो जाती है अंदर से जो है वो वन बाई टूपीस हो जाएंगे ना तो वह अच्छे से खाने में कुरकुरी लगेगी तो अभी यह पक गई है अब हम इसको जो है तेल से बाहर निकाल देंगे तो यह देख सकते हैं काफिक कुरकुरी और एक द्यम बढ़िया अच्छे तरीके से दाल मौट हमारी पक यह है दाल मौट यह निकी साबूत मसूर यहाँ पर यह जालीदार बड़तन है इसके अंदर इसको रखेंगे ताकि इसके अंदर जितना भी एक्ष्ट्रा तेल होगा वह पूरा निच्छे डबे के अंदर चला जाएगा इसी तरीके से हम पूरी मसूर को जो है पका कर ले लेते हैं दाल मौट को पूरा फ्राई कर लिया है अब इस बड़तन के अंदर ले लेते हैं और आपको मैं जूम करके दिखता हूँ कि दाल मौट फ्राई होने के बाद यह जो है वन बाई टू पी जयाने के अंदर से अच के अंदर सेव जो होती है डालने से इसकी खुपसूरती और स्वाद दोनों बढ़ जाता है तो यहाँ पर मैंने लिया है एक किलो बेसन इसके अंदर एड करेंगे 30 ग्राम नमक बेसन और नमक के अलावे इसमें और कुछ भी यह एड नहीं होता है अब हम इसके अंदर थोड़ा थोड़ा पानी लेकर एक सॉप्ट डो लगा कर हम तयार करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर हमने डो को गूत लिया है और इसको हम तुड़ा ओर सॉप्ट कर लेंगे थाकि सेव मारी बनने में हसनी होगी अब यह जो बेसन है दोस्तों जिसका हमने डो लगाया है अब इसको जो है इस मसीन के अंदर बरेंगे यह मसीन है दोस्तों सेव बनाने की इस मसीन के अंदर आप अलग-अलग तरीके की नमकीने बना सकते हैं और यह आसनी से अमेज़न पर अवैलेबल है और अब हम जो बना रहे हो है एक नमबर सेव दाल मौट के अंदर हम एक नमबर सेव एड़ करेंगे सेव को फ्राइ करने के लिए तेल हमने यह पर रख दिया है सुयब इनका तेल हम यूज़ कर रहे है और तेल की आच मेडियम आच पर है और आप इसके अंदर हम सेव फ्राइ करेंगे हमने यह पर मसीन को रख दिया है और अब हम इसको गुमाते जाएंगे और सेव हमारी बनते जाएगी जो देख सकते हैं सेव हमारी फ्राइ हो रही है जैसे ही जाग कतम हो जाएंगे इसको हम पलट कर बाहर ले लेंगे तो सेव को पलट देते है यह देख है पलट दिया और इसको बाहर निकाल देते है सेव का झो कलर है देख सकते हैं बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है एक दम बड़िया येलो कलर दिख रही है Хотя सेव हम हारी एकदम पर्फेक्त तरीके में चला जाएगा और तेल हमाँ सेव मारी एक द्रय हो जाएगी इसी तरीके से हम पूरी सेव बना कर ले लेते हैं तो दाल मोट जो नमकीन हमारी इसके अंदर मसाला करेंगे नमकीन पूरी रेडी है मसाले के लिए हम इसके अंदर एड़ करेंगे सबसे पहले नमक तो नमक मैंने यहाप लिया है 60 ग्राम काला नमक ले लेंगे 60 ग्राम उसके साथ में आम चूर पाउडर ले लेंगे हम 30 ग्राम और मिर्ची पाउडर 100 ग्राम क्योंकि तीका थोड़ा हमें जादा खाना है अब हम इन सभी मसालों को पहले मिक्स करेंगे अब इस मसाले को हम एड़ करें अब यह मसाला इस दाल मॉट के उपर हम चिड़िक देंगे और अच्छी से फिर मिक्स करेंगे अब देखिए यह सेव हमने बनाइती इस सेव को दाल मॉट के अंदर एड़ कर देंगे और फिर इन सभी को हम बज्या मिक्स करेंगे तब जाकर हमारी तयार होगी दाल मॉट नमकीन तो फाइनल यह आपर दाल मॉट नमकीन हमारी बनकर तयार हो चुकी है बहुत सरल तरीके से मैंने बनाई है और इसके अंदर जो जो समग रेड हुई है पूरी मैंने आपको इसकीन पर भी लिखकर बताई है और वीडियो की डिस्क्रेप्शन बॉक्स के अंदर भी लिखकी हुई है तो आप इस नमकीन को जरू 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 ट्राई करें तो मिलेंगे एक और नहीं वीडियो में दोस्तों आज की अलबशित नहीं जाए इन वन्दे मातरा अब आपके लिए ऐसी और नहीं नहीं वीडियोस हम लेकर आते रहेंगे वीडियोस को लाइक और सेर करना और कमेंट भी करना कि आपको अगली रेसिपी कौन सी देखनी है हम आपके लिए प्रतिदिन नहीं नहीं वीडियोस लेकर आने का पूरा कोसिस करेंगे तो वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी को दिल के गरायों से बहुत बहुत धन्यावाद